नमस्कार दोस्तों आप सबको मेरा यूट्यूब चैनल में श्वागत है तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले है साइनुसेडल प्रोजेक्शन का ग्रेटिकुल कैसे ड्रोग किया जाता है तो यहां पर आप लोग देख रहे हैं साइनुसेडल प्रोजेक्शन का इसको कैसे ड्रोग करते हैं आम इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे तो दोस्तों अभी यहां पर क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है ड्रोग ग्रेटिकुल और साइनुसेडल प्रोजेक्शन उद्धाहल पभी स्केल आरेफ कितना है वन इस्तु तु तु यहां पर दिक्योए एकट्योल यहां का व्यलू कितना है 635,000,000 और गिभबन स्केल जोकि कोश्चन में अल्री लिए हुआ है 200,000,000 इसको हम लोग दिभाइट करेंगे, दिभाइट करेंगे बाद अर्ड का व्यलू कितना है यहां 3.17 cm तो हम लोगों को यहां पर आर का व् मिल गया है अभी step 2 करेंगे step 2 में क्या है दिखिए length of the equator इसका value कितना दिया हुआ है twice pi r तो 2 into pi का value कितना 22 divided by 7 3.14 और into r का value कितना मिला था हम लोगो 3.17 तो तीनो का हम लग इन्टो करने के बाद equator का length कितना है 19.90 और यह हो गया centimeter then again next में क्या है half of the equator half of the equator का formula किया है twice pi r divided by 2 तो यहां पे लिखिया answer कितना है 9.95 तो दोस्तो हम लोगों को length of the equator मिल गया और half of the equator मिल गया जो कि है central meridian तो अभी हम लोग क्या करेंगे जो कि हम लोगों को मिला था length of the equator का value 19.90 cm और half of the equator का 9.95 cm तो इसके मदद से हम लोग क्या करेंगे यह जो equator line देख रहे है इसको हम लोग 19.90 scale के साहेता से हम लोग 19.90 cm एक line किसेंगे जो कि equator line और next में क्या है half of the equator कितना है 9.95 तो 19.90 को हम लोग को divide करेंगे दूशे उसके बाद 9.95 यहां से हम लोग 9.95 इसके से मेधर में लेंगे और 9.95 में पर एक दोट देंगे दोट देने के बाद यहां से एक line किसेंगे तो यह हो गया central median और यह बन गया equator तो अभी हम लोग क्या करेंगे step 3 step 3 में क्या है देखिए division of other parallel along the central median जो की हम लोग का central median यह बन गया है यह इसमें से हम लोग other parallel को divide करेंगे इसका प्रोमला किया है दिखिए पाई आर इंटो इंटर्वेल डिवैदेट बाई 180 तो पाई का बहलू अल्री हम लोग सेंट्रल मेडियन का बहलू मिल गया है कितना है 1.65 सेंट्रल मेडियन में डिवैट करेंगे यह रिके एक्वेटर लाइन यह होगे 65 यह होगया 30 डिग्री का यह होगया 60 डिग्री और यह होगया 90 डिग्री ठीक इसी तरह हम लोग इस तरह भी 1.65 करके डिवैट करेंगे इसके बाद क्या करना परेगा हम लोगो को पेरलेल को लाइन एक किसना पड़ेगा, यह हो गया 30 दिग्री का पेरल, यह हो गया 60 दिग्री का पेरल, और यह 90 दिग्री डॉल, ठीक इसी तरह हम लोगो को इधर भी लाइन किसना पड़ेगा, 30 दिग्री पेरलेल के लिए, 60 दिग्री पेरल, और यह हो गया 90 दिग्री, तो तो अभी हम लोगों को equator भी मिल गया, central median भी मिल गया और अधर parallel भी मिल गया, तो next step जो कि step 4 हम लोग क्या करना परेगा अभी इतर देखे division of other medians along its parallel, जो कि median बाकी था, अभी median को draw करने के लिए हम लोगो यह formula यह फोर्मुला यूज करना परेगा, तो यहां पे देखे क्या लि सेम रहेगा इधर, twice pi or cos phi into interval divided by 360 degree, तो पहले हम लोगो 0 degree में median divide करना परेगा, इसलिए 0 degree का लेंगे हम 0 degree, तो इसका हम cos phi निकालेंगे, जो कि scientific calculator में cos अल्रड़ी डिया हुआ है, उधर आप लोग क्या करिएगा, cos enter करने के बाद, 0 को enter करिएगा, उसके बाद, अटमेतिक लि के अभी twice pi or, जो कि 2 into pi का भेलो अल्रड़ी पता है, 3.14, उसके बाद r, 3.17, जो कि रिखे है, दोस्तों, इधर twice pi or का भेलो अल्रड़ी दिया हुआ है, जो कि 1, उसके बाद interval 30 degree, इसको हम लोग into करेंगे, उसके बाद divided by 360 degree, कितना आया, 0 degree के लिए 1.65, ठीक, इसी तरह हम ल 30 degree के लिए, cos calculator में आप लोग अच्छाने से मिल जाएगा, scientific calculator उसके ना पड़ेगा, दोस्तों, तो तो 60 degree के लिए करेंगे, यहां पर आगया, 60 degree का, फिर 90 degree का, ठीक है, दोस्तों, इसी तरह आप लोग scientific calculator के मतद से, cos का भेलो निकाल सकते हैं, निकालने के बाद ये table आपको अब लोगा complete हो जाएगा, तो दोस्तों ये table में देखिए, अल्रेटी मेरिदियन का भेलो हम लोगा मिल चुका है, जो कि, division of other medians along its parallel, 0 degree का 1.65, जो कि 0 degree equator है, तो यह लाइन जो देख रहे हैं, 0 degree का equator line, तो यहां से हम लोग क्या करेंगे, 1.65, यह देखे, 1.65 करके, यहां से divide करते जाए, अब तो 180 degree तक, जो कि हम लोगा interval है, 30 degree, तो यहां पर 30 degree, 60 degree, 90 degree, 120 degree, 150 degree, 180 degree, यह 0 degree में हो गया divide, ठीक, इसी तरह आप लोग क्या करिये, इस तरफ, इस तरह भी divide करिये, 1.65, 1.65 करेंगे, अब तो 180 degree तक, next में क्या है, 30 degree का, 30 degree का कितना है, 1.43, तो यह हम लोगा 30 degree parallel है, यह north और यह south, ठीक, इसी तरह हम लोग, जैसे equator में divide करेंगे, ठीक, इसी तरह हम लोग, इधर भी divide करेंगे, कितना, 1.43, 1.43 करके हम लोग, इधर भी divide करते जाएंगे, अब तो 180 degree तक, ठीक, इसी तरह, इस चाइट भी divide करिये, फिर उपर का line में भी divide करिये, ठीक, इसे ही हम लोग क्या करेंगे, 60 degree के लिए भी divide करेंगे, जो कि यह चार्ट में दिया हुआ है, 60 degree के लिए, और 90 degree जो कि 0 है, यह dot dot देने के बाद, आखिर में क्या करेंगे, यह dot dot line दिये थे हम लोग, इसको हम लोग जोड देंगे, 0 degree से, फिर यहां से इधर जोड देंगे, फिर इधर से इसको जोड देंगे, पूरा आपको वान दिगरी तेक जोड ना है, इसी तरह इस तरह भी करना है, दोनों साइट में, क्योंकि इसका दिखिए हैं दोस्तों, इसका मेरिडियन्स अल्मोच साइन कार्ड है, इसलिए इसको साइनुसेडल प्रोजेक्शन बोला है, आपको बताएँ, आभी क्या करेंगे, यहां पर, यह Zero दिखिर के equator, Zero दिखिरी इधर, 30 दिखिरी जो गे लिखा भें 60 दिखिरी और 90 दिखिरी, एर इस रे हम लोग इधर भी लिखेंगे, यह हो गया North यह हो गया South तिखिर हम लोग बीच में, में, पूर're,ैकों Ciao द झाल झाल